Hello everyone, अभी मैं हूँ Tara View Homestay Shoghi Shimla में ये बिल्कुल Shoghi Market में है, ये homestay 5 rooms की ये प्रोपर्टी है यहाँ से Shimla 12 km के distance पे है ठीक है यहाँ से जो Tara Devi Temple है वो 3 km के distance पे है जहाँ से view बहुत अच्छा आता है, पूरे mountains 360 view है जहाँ पे आप जा सकते हो यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे जो Toy Train का Railway Station वो यहाँ से सिर्फ 2 km के distance है main market Shoghi Market में ये homestay है तो अभी मैं आपको यहाँ के rooms दिखाता हूँ room से view, यहाँ पे free parking, parking available है अगर car park आपको करनी है तो आपको free car parking यहाँ पे available होकी तो चलो चलते हैं, इस homestay को explore करते है यहाँ के property है, आप देख रहे हैं पूरी line wise, 1, 2, 3, 4, 5 तो मैं यहाँ पे morning में 6 बजे पहुच गया था morning में मैंने परांठे, चाए, अचार खाया था तो परांठे बनाए थे, यहाँ पे तो rooms देखिए, आपको पूरा यहाँ पे hotel वाले feel आने वाले, देखिए, कितने बड़ी आरोम यहाँ पे बनाए हुए है और यह आप यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा यहाँ से आप view देख सकते हैं, और आप बैठ के rest कर सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं, और यह complete आप view देख रहे हैं और यह पूरा आप मीरर यहां पर देखिए आपका सामान रखने के लिए यहां पर कितना स्पेस अवेलेबल है कमबल है एक्स्टा कमबल की आपको रिक्वायरमेंट है तो वह आपको मिल जाएगा और यह वोश्रूम अरे वाँ देखिए कितने बढ़िया यहां पर वोश्रूम बना रखे हैं पूरा आपको होटल वाले फील आने वाली है गरम पानी आपको मिलेगा और यह आप देख रहे हैं कमबलेट फ्यूऊ तो देखिए तारव व्यू होमस्टे के रोम्स पूरी आपको होचल जैसी यहां पर फिल आने वाली है तो आप पूरे अगर यह यहां पर आ रहे आप शोघी में शिम्ला में और आपको लेके चलता हूं इस रूम में, इस से अगले रूम में, तो आप यह देख सकते हैं व्यू, आप टीवी के मज़े ले सकते हैं आप यहाँ पर, तो यह complete रूम आप देख सकता हूं, मैं आपको यहाँ पर, सबसे पहले आप वोश्रूम देखिए, पूरे होटल जैसे आपको य दिलाने वाली है, और यहाँ से यह complete आप रूम देख सकते हैं, यहाँ से आप व्यू देखिए, तो complete आप यह व्यू देख रहे हैं, और यह आपकी यहाँ पर पार्क कर सकते हैं, यह हो गई, आपकी कार पार्क ही, तो यहाँ पर आप कार पार्क कर सकते हैं, शोगी मार्कि आप देख रहे हैं तो जो आपकी बस आएगी यहाँ पे रुकेगी यहाँ से बीच से अगर आप जाओगे शोगी जो टोई ट्रेन है यहाँ का रेलवे स्टेशन वो सिर्फ 500 से 600 मेटर के डिस्टेंस पे है और अगर आप कार से जाओगे तो यहाँ से आपको उपर जागे 2 क किलोमेटर के डिस्टेंस पे पड़ेगा आपका तो दिल्ली से जब आप यहाँ पे आओगे तो यह दिल्ली शिमला रास्ता है शिमला यहाँ से 12 किलोमेटर के डिस्टेंस पे है आगे तो आपकी बस यहाँ पे रुख जाएगी और यहीं पे हमारा तारभ व्यू होमस्टे यह देख रहे हैं तारब व्यू होमस्टे तो मैं आपको चलो लेकर तारब होमस्टे आपका स्वागत करता है यह दोर बैल मौर्निंग में मैं आया था तो मैंने यह साड़े छे बज़े पहुच गया था मैं यहां पर तो यह आप देख सकते हैं यह रिसेप्शन रिसेप्शन आप यहां पर वेट कर सकते हैं जब तक आपके रूम्स वगरा से जो गेस्ट आयो हुए उनका चेक आउट नहीं होता और यहां पर बैठ के जो भी आपका ब्रेकफास्ट लंच डीनर आपको करना है वो आप यहां पर कर सकते हैं तो यह आप द ज्यसे की आप देख रहे हैं फील आने वाली है तो अगर आपको यहां पर होमस्टे में बुक करना है तो डिस्क्रीप्शन में मैं कॉझेक टीडिल्स मेंशन कर दूंगा अप कों Del 2 पे आप कोल करके अप यहां पर अपनी अविलेबशिटी चेक कर सकते हैं और अपने रू यह हमारे तारव व्यू होमस्टे से बिल्कुल 300 मीटर के डिस्टेंस पे तो आप टोई ट्रेन से भी आ सकते हैं, टोई ट्रेन के मज़े कर सकते हैं, शोगी से शिमला तक टोई ट्रेन में जा सकते हैं, टोई ट्रेन का एक्सपिरियंस करने के लिए, ओल लाइन भी बुक कर सक आप टिकेट और आपको टिकेट यहां पर भी मिल जाएगी टिकेट काउंटर जो यहां पर रहता सबी स्टेशन पर जैसे यहां पर है टिकेट काउंटर तो यहां पर भी आपको मिल जाएगी तो आप अपना स्टे यहां पर बुक कर सकते हैं शिमला को एक्स्प्लोर कर सकते ह हैं description में details हैं तो खाने का तो पूरे हमारे देविंदर भाई देविंदर भाई कैसे हो तो जितने भी जितने भी गैस्ट आएंगे हमारे यहां पर तारव व्यू होमस्ते में तो आपको उनका खयाल रखना है जो भी खाना खाना रहता है जो भी चैक इन चैक आउट ओके सर वेलकम एवरिवन कोई भी आया है यहां हम आये तरब से कोई कमीनों की किसी कीजिए ओके जो कोई भी एक्सट करना चाहेगा हम से जितनी से वह सकी हम पूरा वाजी वाई यही चाहिए आप से आप देख रहे हैं टोई ट्रेन का रेलवे स्टेशन वेलकम टो शोगी रेलवे स्टेशन तो अब अपना स्टे बुक कीजिए तारव व्यू होमस्टे में और यहां पर आसपास की लोकेशन को एक्स्प्लोर अभी हम टोई ट्रेन देखके आये हैं शोगी रेलवे स्टेशन से और अभी हमां हमें खाने का मन किया मैगी तो इसको एक्स्प्लोर करके आएंगे अभी आप देखिए संसेट हो रहा है और यहां से आप व्यू देखिए होमस्टे के पास ही हम वोक करने आए हैं वो मेरे साथ ही थोड़े से आगे आप देख रहे हैं और यहां का व्यू तो पास में आप ऐसे वोक कर सकते हैं और यहां क नजारे ले सकते हैं, कितना ब्यूटिफुल नजारे संसेट के वाइनली हमारा टीनर रेडी हो चुका है, तो सर ने हमारे लिए इतना प्यार से खाना बनाया है, तो आज हिसमें है राजमा, कितना बड़िया लग रही है, मैंने टेस्ट भी गिये थे बहुत अच्छे लग रही है, और है चावल, चापातिया, सैलेड, और अभी सर कह रहे ह मेरे लिए बनाएंगे खीर, सेवया या खीर, दोंदों में से एक उप्षन रखेंगे, और फिल थोड़ी से रात को थोड़ी सी चाएगा, सर्प्राइस होगा, कि चाएगा, खीर बने गिया सेवया बनाएंगे, तो देखें कितना खयार रखते हैं यह अपने जो गेस्ट आते हैं यहां पर तारव व्यू होमस्टे शोगी में, तो आप भी यहां पर आईए विजिट करिये, यहां कि आप होस्पिटैलिटी को डेफिनेटले इंचोई करेंगे, तो अभी मैं खा रहा हूँ, अपना डिनर कर रही है, जोड़ा, ओके जी, थैंक्यू, जोड़ा, ज